वैलकम बैक ग्स on BackVenture Medicals जो अपने तोपिक्स करते हैं question & answer के format में तो देख्थे है आज का मारा topic क्या है ? कोज पोस्टिलेट्स में क्या होता है क्या होता है दो according to this microorganism can be accepted as a causative agent of infectious disease only if the following condition are satisfied किसी भी micro organism को किसी जो disease cause करता है उस disease का causative agent तब ही माना जाएंगा तब वो कब माना जाएंगा जब वो organism ये चार conditions जो coach postulate के चार conditions है वो satisfied करेगा तब तो किसी फोर कंडिशन से तो सबसे पहला है association अगर जो भी organism जो disease cause कर रहा है या फिर infection cause कर रहा है वो जो है और लेशन के साथ मतलब जो भी लेशन होंगे उस एनिमल्स को उस लेशन के साथ वो associate होना चाहिए कुन वो disease causing organism और next condition जो है isolation मतलब उस उस लेशन से जो है उस microorganism को या पर bacteria को isolate करते आना चाहिए और फिस उस जो culture जो हमने isolate किया है उस culture को अगर हमने दूसरी organism में exit किया तो वो same प्रासीट करनी चाहिए किसी microorganism को उसका causative agent declare करने के लिए तर देखते है condition बैक्टेरियम शुद बिचूंतली अगर अगर हमने जो चल्चर किया थे बैक्टेरिया को अगर उसको हमने लेबरितरी अनिमल्स के अदर डाला तो वह से दिखाना चाहिए, it should be possible to re-isolate the bacterium in pure culture from the lesions produced in the experimental animals, जो हमने यहाँ पे culture यहाँ पे इनिवलेट किया है, एनिमल के अंदर, जो उस lesions से भी हमने सेम जो हमने बैक्टेरी यहाँ से इसलेट किया था, वही बैक्टेरी यहाँ पे इसलेट होना चाहिए, तो यह जो है यह चार कंडिशन्स, साइडिस्पाइट करनी चाहिए, according to ghost postulate, to be, उसके बाद ही किस मैकर और्गन्सम को infection का causative agent माना जाए सकता है,